Udayagiri के बारे में बात करने से पहले उसके नाम को लेकर जो कंफ्यूजन है ना, वो पहले दूर कर लेते हैं। उड़ीसा में दो Udayagiri है, एक है Bhubaneswar में और एक है Jajpur डिस्ट्रिक्ट में। Bhubaneswar में जो Udayagiri है वहाँ पर जैन केव्स है और Jajpur में जो Udayagiri है वहाँ पर बुद्धिस्ट साइट्स है, मोनास्ट्रीज है, स्तूपाज है। Odisha में तीन बुद्धिस्ट साइट्स को लेकर जो Diamond Triangle बना है, RATNAGIRI, LALITAGIRI, UDAYAGIRI, ये वाला Udayagiri उसी का पार्ट है। तो चलिए आज चलते हैं Udayagiri देखने के लिए, जो सबसे लार्जेस्ट बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स है Diamond Triangle में। दोपहर का टाइम था, रास्ता खाली खाली था, तो हम पहले LALITAGIRI होके जाकर पहुंच गए Udayagiri पर। पहले एंट्रेंस में आपको एक मूर्ति देखने को मिलेगा जो आपको स्वागत कर रहे हैं ऐसा सोच सकते हैं। फिर वहां पे ना आपको कुछ नहीं दिखाई देगा कि आपको लगेगा कि शायद यहाँ पर सिर्फ पेड़ पौधे हैं, पार्क है, रास्ता खाली पड़ा है, इधर कुछ नहीं है। पर कुछ देर ऐसे खाली खाली रास्ते में दोनों साइड गार्डन क्रॉस करके जाएंगे तो एक ओपन स्पेस पड़ेगा, जो जैसे जहां पर कुछ कुछ मूर्तियां रखा गया है जो अच्छा कंडीशन में है। बहुत सारे जो बहुत अच्छे कंडीशन में थे वो तो, अ, म्यूजियम में चले गए, जैसे कि बिहार की पटना म्यूजियम में भी कुछ कुछ मूर्तियां हैं जो मैं जब गई थी तब देख के आई थी। यहाँ से मिले हुए आर्टिफैक्ट से पता चलता है कि इसका हिस्टोरिकल नाम था माधवपुरा महाविहार एंड ये जगह सेवेंथ से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक एक्टिव रहा था। यहाँ का जो एक्सकवेशन शुरू हुआ था ना वो 1958 से शुरू हुआ था। जो फास्ट साइड से वो जो Mahastupa है वो है, मैं बाद में दिखाऊंगी। पहले जो हमारे रास्ते में आता है ना वो देख के चलते हैं। इन मूर्तियों को देखने के बाद जो रास्ता हमें सीधा दिखाई दिया हम उसी रास्ते में चले गए। पहले हमने देखा जो एक स्टेप्ड स्टोन वेल है वो है, वहां से कुछ एपिग्राफिक इंस्क्रिप्शन भी डिस्कवर्ड हुआ था। जहां पर कुआं है उसकी कैंपस में और एक मंदिर भी है। वहां से आप सीधा जाएंगे तो आप जाकर पहुंच जाएंगे Udayagiri साइट 2 में, जिसका एक्सकवेशन 1997 से लेकर 2000 के बीच में हुआ था। वहां पर बहुत सारे स्तूपाज और मोनास्ट्रीज है। यहाँ पर 2 8 सेंचुरी मोनास्ट्री कॉम्प्लेक्सेस है, statues of Buddha, Tara, Manjushri, Avalokiteshvara, Jatamukuta Lokeshwara and many terracotta seals है जो यहाँ से मिला था। इसके बाद आपको एक मंदिर भी दिखाई दे रहा होगा, उसके बाहर दो पिलर थे, देख रहे हैं ना, उसके चारों तरफ कितना इंट्रिकेट कार्विंग किया गया है। यहाँ पर मूर्तियों के जो पोस्चर है और जो पैटर्न बनाया गया है वो बहुत सुंदर है ना। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप तीन चार एरिया है, जैसे कि नीचे वाला जो एरिया देख रहे थे आप, वहां पर बहुत सारे स्तूपज आपको देखने को मिल रहे हैं, वोटिव स्तूपज है, जैसे कि खूब कुछ बड़े बड़े हैं, कुछ छोटे छोटे हैं, वहां पर भी जाएंगे। और एक बहुत बड़ा सा स्टोन रेज प्लेटफॉर्म है जिसका साइज होगा 46 फीट इंटू 43 फीट। जो अभी हम देख रहे हैं ना ये वही वाला है। यहाँ पर ना आप कुछ अलग चीजें देखेंगे, जैसे कि कंपाउंड वॉल है, कॉरिडोर है, ड्रेनेज सिस्टम है, ये सब आपको Monastery 1 में देखने को नहीं मिलेगा। ये थोड़ा सा बड़ा एरिया है, स्प्रेड है। यहाँ पर एक Chaityagriha भी है, जो ओपन स्पेस है ना, जो हाइट वाला स्टोन के ऊपर जो फ्लैट स्पेस है उसके ऊपर ये मूर्ति है, कुछ कुछ छोटे छोटे वोटिव स्तूपज है। और यहाँ से उतर कर आप जाएंगे तो देखेंगे वो जो Chaityagriha एरिया है और बहुत सारा रूम जैसे है वो सब भी है, वो पूरा गली गली होके है। आप यहाँ पर जा रहे हैं तो टाइम का ख्याल ज़रूर रखिए, चारों तरफ़ पहाड़ है, धूप बहुत ही कड़क है, तो आप छतरी लेके जाइए या फिर कैप लेके जाइए, पर धूप से बचने के लिए कुछ ना कुछ तो लेकर जाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं, हम यहाँ से जब वो जो प्लेन एरिया है ना वहाँ से उतर के जब आएँगे आपको दिखेगा ये वाला कॉम्प्लेक्स। देखिए दोनों साइड में जहाँ पे सेल्फ है, शायद यहाँ पे मूर्तियाँ रखा होगा, बीच का स्पेस जो ओपन स्पेस है ना वो शायद Chaityagriha है, और चारों तरफ़ रूम है जिसका डोर स्पेस भी है। बाहर देख रहे हैं जैसे दो लेयर है, एक नीचे वाला लेयर है, एक थोड़ा सा हाइट में एक लेयर है। और यहाँ पर आप ना थोड़ा थोड़ा घूमेंगे तो पूरा अंदर जैसे गली गली होके आपको आना जाना पड़ेगा। जैसे कि ये वाला गली हम जब गए थे अंदर, देखिए पूरा सीधा सीधा मैं जा रही हूँ। एक प्लेस शायद यहाँ पे कोई मूर्ति होगा या फिर मेडिटेशन कर रहे होंगे, मैं भी मूर्ति होगा जो प्रोबेबली मुझे लगता है, पता नहीं एक्चुअली क्या था यहाँ पर। फिर लेफ़्ट साइड में देखिए यहाँ पर भी है। फिर बाहर जाएँगे तो फिर आपको बहुत सारे रूम छोटे-छोटे देखने को मिलेंगे, पर यहाँ का रूम का स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा यूनिक है। जो हाइट तक बचा है घर वो भी थोड़ा सा अच्छा कंडीशन में है, पत्थर और ईंट से बनाया गया है जैसे कि हर जगह में होता है, तो यहाँ से भी है, पर बहुत सारा स्पेस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर आपको एक बुद्ध की प्रतिमा भी देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छे कंडीशन में है। अरे आपको तो बता दी क्या पर छतरी लेके आने के लिए, पर पानी का बोतल भी लेके आइए, वो सबसे जरूरी बात है। यहाँ पर धूप बहुत है, देख रहे हैं ना चारों तरफ़ कैसे पहाड़ है, और आप बीच के एरिया में है, जैसे कि वैली एरिया है ना, उसी एरिया में ये जो बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स है, तो धूप बहुत ही होता है। तो और फिर चलना पड़ेगा। एक जो पॉइंट है जैसे कि Udayagiri वन से लेकर Udayagiri टू में बहुत ज़्यादा रास्ता है जाने के लिए, at least four five thousand steps तो आपको चलना पड़ेगा। और फिर जैसे कि ऊपर नीचे होके चलना पड़ेगा, आपके साथ बच्चे होंगे, जो एजेड लोग होंगे, तो पानी सफिशिएंट जरूर याद करके लेके जाइए। अंदर कुछ नहीं मिलता, गेट के अंदर आपको कुछ नहीं मिलेगा। गेट के बाहर शायद एक छोटा सा दुकान दिखा था मैंने, वहां पर शायद आपको पानी मिल जाएगा या फिर आपके पास है तो आप लेकर जाइए। चलिए अब नीचे के एरिया में आ जाते हैं, जहां ऊपर से दिख रहा था ना बड़ा बड़ा जो स्तूपज है, ये सब पास से देख लीजिए, और सारे के सारे ईंट से ही बना है। और नीचे वाला जो फ्लोर एरिया देख रहे हैं वो स्टोन से बना है। उसके अंदर अंदर होके जाएंगे ना, बीच बीच में एक जगह पे रखा गया है बहुत सारा स्कल्पचर जिसका आधा आधा पोर्शन बचा है, पर बहुत सुंदर कार्विंग हुआ है उसमें, जैसे कि एक लायन देखे थे वो वाला। और यहाँ पे देखिए एक छोटा सा फूल है, कितना सुंदर है। यहाँ से आते वक्त आपको लेफ्ट साइड को एक कंक्रीट वाला रास्ता जाता हुआ दिखेगा, उसी रास्ते में जाएंगे तो आपको माधवपुरा Mahastupa देखने को मिलेगा। देख रहे हैं ना ये वाला रास्ता, रास्ते में कुछ अलग स्टाइल का पेड़ था, उसका फोटो तो मैंने ले लिया है। यहाँ पर ये अभी दिख रहा है Mahastupa, एक बहुत हाइट वाला ईंट के जो प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर है Mahastupa, जिसके ऊपर कंक्रीट किया गया है। Mahastupa की चारों साइड में बुद्ध की प्रतिमा है। मैं फोटो लेने की कोशिश किया था, दिख रहा होगा आपको।
और ये जो मूर्तियाँ हैं उनकी चारों तरफ वो भी थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा है। कहा जाता है कि यहाँ पर ना बहुत सारे छोटे छोटे स्तूप भी थे, जैसे कि ये वाला सबसे बड़ा है ना, ऐसे बहुत सारे और भी स्तूप थे। पर जब लोग वहाँ पे जंगल था, लोग खेती बाड़ी करने के लिए आते थे, तो वहाँ से जो ईंट पत्थर मिला था ना वो अपने घर में ले गए थे जो गांव के लोग। पर ये वाला सबसे बड़ा था, तो इसको लेकर बहुत सारे बुरी कहानियां थी, जैसे कि यहाँ पर जो जाएगा या फिर यहाँ से कोई ईंट लेगा तो उसका खराब होता है, ऐसे कुछ बातचीत थी। तो इसीलिए शायद ये हमारे लिए बच गया है। Mahastupa के ठीक साइड में, लेफ्ट साइड में एक रास्ता आपको पीछे जाता हुआ दिखेगा। पीछे दिखेंगे तो आपको शायद कुछ ईंट का ढेर या फिर पत्थर का ढेर जैसे लगेगा, या फिर पेड़ के अंदर वो छुप गया है जगह आपको दिखेगा। पर वहां पे जाएंगे ना आपको और एक Monastery देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छे कंडीशन में है। मतलब वो जो घर रूम है वो तो ज़्यादा अच्छे कंडीशन में है नहीं, जो वाला हम सेकेंड स्पॉट में देखे थे वहाँ पर है। पर यहाँ पर ना ये जो डोर है वहाँ पर जितना सारा कार्विंग है ना वो बहुत ही अमेजिंग है। जो फ्लावर पैटर्न है वो सब बहुत ही सुंदर है। मुझे इतना अच्छा लगा था, पर इतना धूप हो रहा था कि मैं ज़्यादा देर वहाँ पे खड़ी नहीं हो पाई। पर सच में देखिए ना कितना सुंदर है, कितना यूनिक है। ये जो राइट साइड में वो पूरा आया है ना, वो वाला पैटर्न मुझे सबसे अलग यूनिक लगा था। मतलब पास पास है, थोड़ा थोड़ा सा काम है पर पूरा अलग दिख रहा है। और नीचे ये सब मूर्तियां भी है, अंदर बुद्ध की प्रतिमाएं हैं और चारों तरफ जो घर है वो है, बीच का स्पेस है। हम थोड़ा ऊपर भी जाएंगे, देखेंगे ऊपर से कि वो सारे जगह कैसे दिख रहा है। चलिए वाल पे चढ़ते हैं। इन वाल का फायदा ये है कि बहुत चौड़ा है तो उसके ऊपर चढ़ सकते हैं। पर यहाँ का जो ईंट है ना बहुत पतला पतला वाला ईंट है। हमारे टाइम में अभी जो ईंट मिल रहा है ना उसे छोटा वाला देख रहे हैं ना, इसके ऊपर चढ़ के जाना पड़ेगा। जाते वक्त आप आराम से चले जाएंगे, पर आते वक्त थोड़ा ध्यान से आइए। इस वाल को देख के आपको कुछ याद आ रहा है क्या? अभी तो हमारा वाल बहुत पतला पतला हो रहा है, पर बचपन में अगर आप कभी मिट्टी का घर देखे होंगे या फिर रहे होंगे उसमें, तो आपको पता होगा कि उसका वाल भी ना मोटा मोटा होता था हमारे गांव में। तो ऐसे मोटे मोटे वाल है, क्योंकि तब तो जो पिलर ये बेस का सिस्टम नहीं था ना, तो ऐसे सब था। ये देखिए अभी मैं उतर रही हूँ तो कितना धीरे धीरे उतर रही हूँ, वो छाव में दिख रहा है। बस इतना ही जगह है Udayagiri में। ये हमारा लास्ट स्पॉट था, यहाँ से सीधा हम निकल गए बाहर। दोपहर खाने का टाइम बीत चुका था, खाना भी वहां पर नहीं मिला। पर हमें तीन जो साइज देखने को मिला वो इतना अद्भुत थे कि हम थोड़ा भूख भूल गए, मतलब भूल जाना पड़ा। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में लिख के जरूर बताना। अच्छा लगा है तो लाइक करना और सब लोगों के साथ शेयर भी करना ताकि उन लोगों को भी पता चले। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और RATNAGIRI और LALITAGIRI का वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर देखना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं। Thank you.